Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं सभी खेलों के राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के बारे में बता रही हूँ, जो आपके एग्जाम्स के लिए एक दो क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। एंड दोस्तों, यदि आप TGT, PGT, KVS, NVS, CLT के प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं Physicaleducation की, तो सभी वीडियोज मेरे चैनल पे सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर एमसीक्यू सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ, खेलों के राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे Football की। Football के अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर Football को संचालित करता है, उसके नियमों को संचालित करता है, उसका नाम है FIFA, F I F A, FIFA यानी federation international de football association. इसकी स्थापना 21 मई 1904 को पेरिस फ्रांस में हुआ था। इसका मुख्यालय ज्यूरिख स्विट्जरलैंड है। प्रथम अध्यक्ष इसके श्री गुरिन थे फ्रांस के, एंड वर्तमान अध्यक्ष गियानी इन्फेंटिनो स्विट्जरलैंड के हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, इसका राष्ट्रीय संगठन Football का आईएफएफ यानी कि ऑल इंडिया Football फेडरेशन, जिसकी स्थापना 23 जून 1937 शिमला में हुआ था। इसका मुख्यालय कोलकाता पश्चिम बंगाल है एंड इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं प्रफुल्ल मनोहर पटेल। नेक्स्ट है cricket. Cricket के अंतर्राष्ट्रीय संगठन का नाम है जो विश्व स्तर पर cricket को संचालित करता है ICC. ICC का फुल फॉर्म होता है International cricket काउंसिल। इसकी स्थापना 15 जून 1909 लंदन इंग्लैंड में हुआ था। इसका मुख्यालय दुबई संयुक्त अरब अमीरात में है एंड इसके प्रथम अध्यक्ष एलेन इसाक न्यूजीलैंड थे एंड वर्तमान अध्यक्ष ग्रेग बर्कले हैं। इसके कुल 104 सदस्य देश हैं। इसका motto cricket for good and इसके सीईओ हैं मनु साहनी। एंड दोस्तों, cricket की राष्ट्रीय संस्था का नाम है बीसीसीआई यानी board of cricket control in India यानी भारतीय cricket कंट्रोल बोर्ड, भारतीय cricket कंट्रोल बोर्ड। इसकी स्थापना 1928 में आर ई ग्रांट गोविल की अध्यक्षता में हुआ। इसका मुख्यालय मुंबई में है। इसके प्रथम अध्यक्ष आर ई ग्रांट गोविल थे एंड वर्तमान अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली।
अब बात करते हैं दोस्तों hockey की। Hockey की अंतर्राष्ट्रीय संस्था का नाम है, संगठन का नाम है एफ I H F. इसका फुल फॉर्म है फेडरेशन International डी hockey. इसकी स्थापना 7 जनवरी 1924 ब्रुसेल्स बेल्जियम में हुआ। इसका मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड है एंड प्रथम अध्यक्ष इसके पार्लियांटसी फ्रांस के थे एंड इसके सदस्य 119 सदस्य देश है एंड वर्तमान अध्यक्ष नरेंद्र ध्रुव बत्रा है। Hockey का राष्ट्रीय संगठन है दोस्तों IHF यानी इंडियन hockey फेडरेशन, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पच्चीस, पच्चीस नई दिल्ली में हुआ। नई दिल्ली National स्टेडियम में इसका मुख्यालय है एंड इसके प्रथम अध्यक्ष कर्नल ब्रूस टर्नवाल थे एंड वर्तमान अध्यक्ष आर के सेठी हैं। जैसा कि दोस्तों विश्व hockey संघ की स्थापना 1924 में हुआ और भारतीय hockey संघ 1925 में हुआ, इसको ध्यान में रखिएगा। एंड विश्व hockey संघ जो एफ I H है, इसने भारत में दो hockey संघों को मान्यता दी। एक है I H F जिसको मैं बता चुकी, एक है H I hockey India. Hockey India की स्थापना 20 मई 2009 को गठन किया गया। इसका मुख्यालय नई दिल्ली है और इसका वर्तमान अध्यक्ष राजेंद्र सिंह। ठीक है, अब बात करते हैं badminton की। badminton की अंतर्राष्ट्रीय संस्था का नाम है बी डब्ल्यू एफ यानी badminton वर्ल्ड फेडरेशन। इसकी स्थापना 1934 कैंट इंग्लैंड में हुआ। इसका मुख्यालय कुआलालंपुर मलेशिया है। इसका वर्तमान अध्यक्ष पाल एरिक है। दोस्तों badminton का राष्ट्रीय संगठन का संगठन है बी ए आई यानी badminton एसोसिएशन ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना 1934 में हुआ। इसका मुख्यालय लखनऊ है। अब बात करते हैं टेबल टेनिस की। टेबल टेनिस की अंतर्राष्ट्रीय संगठन है I T T F यानी International टेबल टेनिस फेडरेशन, जिसकी स्थापना 1926 में हुआ। इसका मुख्यालय लोसाने स्विट्जरलैंड है। इसका वर्तमान अध्यक्ष थॉमस विकर्ट जर्मनी के हैं। एंड दोस्तों टेबल टेनिस के राष्ट्रीय संगठन है T T F I, table tennis federation of India. इसकी स्थापना 1937 में हुआ। अंतर्राष्ट्रीय वाला 26 में हुआ 1900 एंड राष्ट्रीय वाला 1937 में। इसकी मुख्यालय है नई दिल्ली एंड वर्तमान अध्यक्ष दुष्यंत सिंह चौटाला है।
अब बात करते हैं Volleyball की। Volleyball की अंतर्राष्ट्रीय संगठन है F I V B five. इसका फुल फॉर्म है फेडरेशन International डी Volleyball. इसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ। इसका हेडक्वार्टर लोसाने स्विट्जरलैंड है। इसके वर्तमान अध्यक्ष एरिक ग्रेस हैं ब्राजील के। एंड दोस्तों एक और है अंतर्राष्ट्रीय संगठन Volleyball की ए वी सी यानी कि एशियन Volleyball कॉन्फेडरेशन, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुआ, हेडक्वार्टर ब्राजील चीन है। एंड दोस्तों Volleyball की राष्ट्रीय संगठन का नाम है वी एफ आई यानी Volleyball फेडरेशन ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ। इसका मुख्यालय दिल्ली में है एंड वर्तमान अध्यक्ष हैं भारतीय Volleyball संघ की अच्युता सामंता। अब हम बात करेंगे Basketball की। Basketball का अंतर्राष्ट्रीय संगठन का नाम है FIFA यानी F I V A, federation international de basketball. इसकी स्थापना 1932 अमेरिका में हुआ। इसका हेडक्वार्टर मीस स्विट्जरलैंड है। एंड दोस्तों एक अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता और है एबीसी, जिसका फुल फॉर्म है एशियन Basketball कंपटीशन। इसकी शुरुआत 1960 में हुआ था। क्या है कि दोस्तों ये Basketball खेल के स्तर को और अधिक ऊंचा उठाने के लिए एशियाई देशों में इसको आयोजन शुरू किया गया था। तब से इस प्रतियोगिता में देशों की संख्या में वृद्धि होती चली गई और भारतीय Basketball टीम ने इसमें 1965 ईस्वी से नियमित रूप से एबीसी प्रतियोगिता में भाग लेती आ रही है और 1975 में भारत ने इस प्रतियोगिता में चौथा स्थान प्राप्त किया था। इसके बाद से भारत का इसमें पांचवा स्थान बरकरार है। तो पूछा जाता है दोस्तों कभी-कभी कि एबीसी प्रतियोगिता किस खेल से रिलेटेड है, तो Basketball से। एंड दोस्तों Basketball के राष्ट्रीय संगठन है बीएफआई यानी Basketball फेडरेशन ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना 1950 में हुआ। इसका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय नई दिल्ली एंड इसके वर्तमान अध्यक्ष गोविंद राज। एंड दोस्तों बीएफआई द्वारा बालकों के लिए प्रतियोगिता 1955 में हैदराबाद में शुरू किया गया। अब बात करते हैं खो खो की।
खो खो की अंतर्राष्ट्रीय संगठन है ए के के एफ यानी एशियन खो खो फेडरेशन। इसकी स्थापना यानी गठन हुआ उन्नीस सौ सतासी में कलकत्ता में थर्ड शेप गेम के समय। एंड खो खो का राष्ट्रीय संगठन है K K F I, Kho Kho federation of India. इसकी स्थापना 1960 में हुआ दोस्तों। कभी-कभी इसमें 1955 भी सही मान लेता है, तो 1955 1960 दोनों है। यदि 1955 नहीं दिया है तो 1960 उसमें सही रहेगा, और कभी-कभी 1960 55 दोनों रहता है तो भी 1960 सही रहता है। और इसका मुख्यालय नई दिल्ली है। अब वर्तमान अध्यक्ष खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया के सुधांशु मित्तल हैं। अब बात करते हैं कबड्डी की। कबड्डी के अंतर्राष्ट्रीय संगठन है आई के एफ यानी इंटरनेशनल कबड्डी फेडरेशन। इसकी स्थापना 2004 मुंबई में हुआ। इसका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय जयपुर राजस्थान। इसके वर्तमान अध्यक्ष जनार्दन सिंह गहलोत। अब बात करते हैं दोस्तों इसके राष्ट्रीय संगठन की कबड्डी की। राष्ट्रीय संगठन है के एफ आई यानी कबड्डी फेडरेशन ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना 1950 में हुआ। इसका हेडक्वार्टर कलकत्ता में है और इसका वर्तमान अध्यक्ष है, इसके प्रथम अध्यक्ष थे कबड्डी फेडरेशन ऑफ इंडिया के एच के गोडवाले एंड वर्तमान अध्यक्ष सुरेंद्र पहल हैं। अब बात करते हैं दोस्तों जिम्नास्टिक की। जिम्नास्टिक का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है एफ आई जी यानी फेडरेशन इंटरनेशनल डी जिम्नास्टिक। इसकी स्थापना 1881 लुसाने स्विट्जरलैंड में हुआ। एंड दोस्तों इसका राष्ट्रीय संगठन है जी एफ आई, जिसका फुल फॉर्म है जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में हुआ। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली एंड वर्तमान अध्यक्ष सुधीर मित्तल जी हैं। अब बात करते हैं दोस्तों handball की। handball का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है I H F यानी इंटरनेशनल handball फेडरेशन, जिसकी स्थापना 1946 में हुआ और मुख्यालय बसेल स्विट्जरलैंड एंड अध्यक्ष हसन मुस्तफा। एंड दोस्तों A H F Asian handball federation, इसकी स्थापना 1976 में हुआ। हेडक्वार्टर सफत कुवैत सिटी कुवैत है।
एंड दोस्तों handball का राष्ट्रीय संगठन है H F I, handball federation of India, जिसकी स्थापना 1972 में हुआ। इसके फाउंडर थे जगत सिंह लोहन, रोहतक हरियाणा से, एंड वर्तमान अध्यक्ष रामा सुब्रमण्यम। अब बात करते हैं कुश्ती यानी wrestling की। इसका अंतर्राष्ट्रीय संगठन है फीला यानी एफ I L A. इसका फुल फॉर्म है federation International de luttes association, यानी इसको international federation of associated wrestling भी कहा जाता है। इसकी स्थापना 1912 में हुआ एंड इसको अब वर्तमान में यू डब्ल्यू डब्ल्यू यानी यूनाइटेड वर्ल्ड wrestling बोला जाता है। इसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर कर्सियर सर्न स्विट्जरलैंड है। वर्तमान अध्यक्ष नेनाद ललोविच। एंड कुश्ती के राष्ट्रीय संगठन है डब्ल्यू एफ आई यानी wrestling फेडरेशन ऑफ इंडिया यानी भारतीय कुश्ती संघ। इसकी स्थापना 1948 में हुआ। इसका मुख्यालय नई दिल्ली है। वर्तमान अध्यक्ष हैं मिस्टर बृजभूषण शरण सिंह। ये वेरी इंपॉर्टेंट है। एंड अब बात करते हैं टेनिस की। टेनिस की अंतर्राष्ट्रीय संगठन का संगठन है I T F यानी International टेनिस फेडरेशन। इसकी स्थापना 1913 में हुआ। हेडक्वार्टर लंदन इंग्लैंड है, ठीक है। एंड इसका राष्ट्रीय संगठन है A I T A, all India tennis association. इसकी स्थापना 1920 में हुआ। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली है एंड इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं प्रवीण महाजन। एंड अब बात करते हैं तैराकी यानी स्विमिंग की। तैराकी यानी स्विमिंग के अंतर्राष्ट्रीय संगठन है फीना, जिसका फुल फॉर्म है फेडरेशन International डी नेशन। इसको यस I S F भी बोलते हैं, इसको I S F भी बोलते हैं यानी International स्विमिंग फेडरेशन। इसकी स्थापना 1908 19 जुलाई को हुआ स्विट्जरलैंड, लुसाने स्विट्जरलैंड में। एंड तैराकी का राष्ट्रीय संगठन है एस एफ आई यानी स्विमिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना 1948 में हुआ। इसके प्रथम अध्यक्ष A S Jawadwala, headquarter Ahmedabad Gujarat and वर्तमान अध्यक्ष हैं दिगंबर वी कामत।
अब बात करते हैं जूडो की। जूडो का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है IJF यानी इंटरनेशनल जूडो फेडरेशन। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ। हेडक्वार्टर लुसाने स्विट्जरलैंड। अध्यक्ष मारियस वीजर ऑस्ट्रिया। एंड इसका राष्ट्रीय संगठन है JFI यानी जूडो फेडरेशन ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना 1965 में हुआ। हेडक्वार्टर नई दिल्ली। वर्तमान अध्यक्ष प्रताप सिंह बाजवा। एंड अब बात करते हैं मुक्केबाजी यानी boxing की। boxing का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है AIBA यानी इंटरनेशनल boxing एसोसिएशन, जिसका स्थापना हुआ 1946 में। हेडक्वार्टर लुसाने स्विट्जरलैंड। एंड इसका राष्ट्रीय संगठन है IBF यानी इंडियन boxing फेडरेशन, जिसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। इसका वर्तमान अध्यक्ष, इसकी स्थापना हुआ उन्नीस सौ उनचास में एंड वर्तमान अध्यक्ष हैं अजय सिंह, यानी इंडियन boxing फेडरेशन यानी boxing फेडरेशन ऑफ इंडिया की वर्तमान अध्यक्ष हैं अजय सिंह। अब बात करते हैं बिलियर्ड्स एंड स्नूकर की। इसका अंतर्राष्ट्रीय संगठन है WCBS यानी world confederation of billiards sports. इसकी गठन हुआ उन्नीस सौ बानवे में। हेडक्वार्टर है सेंट मोर्टेन लेटम बेल्जियम। एंड इसका राष्ट्रीय संगठन है BSFI यानी billiards and snooker federation of India. इसकी स्थापना हुआ 1926 में एंड हेडक्वार्टर है कलकत्ता एंड वर्तमान अध्यक्ष है captain PVK Mohan. And अब बात करते हैं पोलो की। पोलो का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है FIP यानी फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल पोलो। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में हुआ एंड इसका हेडक्वार्टर है विन्यूल सेंट फर्मिन फ्रांस। अब बात करते हैं शतरंज की यानी चेस की। इसका अंतर्राष्ट्रीय संगठन का नाम है FIDE. FIDE का फुल फॉर्म है फेडरेशन इंटरनेशनल डी चेस। इसकी स्थापना 1924 में हुआ। इसको अब वर्तमान में WCF यानी कि वर्ल्ड चेस फेडरेशन भी बोला जाता है। इसका हेडक्वार्टर है एथेंस ग्रीस एंड इसका राष्ट्रीय संगठन है AICF यानी ऑल इंडिया चेस फेडरेशन, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ एंड इसका हेडक्वार्टर है चेन्नई एंड वर्तमान अध्यक्ष है वेंकट रमा राज राजा।
नेक्स्ट है दोस्तों बेसबॉल। बेसबॉल का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है आई बी ए एफ यानी इंटरनेशनल बेसबॉल फेडरेशन, जिसकी स्थापना हुआ 1938 में। इसका हेडक्वार्टर है लोसाने, स्विट्जरलैंड। तो दोस्तों ये था सभी खेलों के राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के बारे में, जिससे एक दो क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है, हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है। तो दोस्तों आई होप कि सभी टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए और ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। एंड पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।